Sponsored by R S academy. Address top floor, Rama Govind palace, Sirmaur Chowk, Rewa.
नमस्कार, स्वागत है आपका Vindhya Times में। मैं हूं आपके साथ स्वाति। देश में पिछले एक महीने से यूपी की ज्योति मौर्य और उनके पति आलोक मौर्य की चर्चा हो रही है। ज्योति के पति ने जैसे तैसे मजदूरी करके पत्नी को पढ़ाया लिखाया, एसडीएम बनाया। उसका नतीजा यह निकला कि ऑफिसर बनते ही पत्नी ने पति को छोड़ने के लिए कोर्ट में अर्जी दायर की। ज्योति मौर्य के केस के बाद देश में कई ऐसे मामले रिपोर्ट किए गए हैं जहां अफसर बनते ही पत्नी ने पति को तो कहीं पति ने पत्नी को धोखा दिया है। कई मामले ऐसे भी देखे गए हैं जहां पति अपनी पत्नियों को कोचिंग छुड़वा रहे हैं। वहीं एक और ऐसा ही मामला Madhya Pradesh से सामने आया था, जहां एक पत्नी ने बर्तन धुलकर नौकर बनकर अपने पति को पढ़ाया और उच्च पद पर पति के पहुंचते ही पति ने अपनी पत्नी को धोखा दे दिया। यह दोनों मामले ऐसे हैं जिनमें एक में पत्नी तो दूसरे में पति के ऊपर आरोप लगे हैं, या यूं कहें कि एक में पत्नी और दूसरे में पति ने धोखा दिया है। पर यहाँ जो खबर हम आपके सामने लेकर आए हैं, इन दोनों खबरों से बिल्कुल विपरीत है। मतलब ना तो यहाँ ज्योति मौर्य और ना ही यहाँ कमरू है। आपको बता दें, एक तस्वीर छतरपुर जिले से सामने आई है। यहाँ 23 साल की प्रियंका गौड़ और उनके पति अंशुल गौड़ की है, जो कलेक्ट्रेट ऑफिस में अनुकंपा नियुक्ति के लिए अपने दिव्यांग पति को गोद में उठाकर यहाँ से वहां भटक रही है। मिली जानकारी के मुताबिक प्रियंका गौड़ अनुकंपा नियुक्ति के लिए पिछले पांच साल से अपने दिव्यांग पति को पीठ पर लादे दर दर के चक्कर लगा रही है, लेकिन उसकी कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही है। छतरपुर जिला पंचायत में जन सुनवाई के दौरान एक महिला रोते हुए अपने दिव्यांग पति को गोद में उठाकर पहुंची और पति के लिए अनुकंपा नियुक्ति मांगने लगी और बोली, मैं ज्योति मौर्य नहीं जो इस हालत में पति को छोड़ दूं। छतरपुर जिला पंचायत में जन सुनवाई के दौरान एक महिला रोते हुए अपने विकलांग पति को गोद में उठाकर पहुंची और पति के लिए अनुकंपा नियुक्ति मांगने लगी। जिले के लवकुश नगर क्षेत्र के परसानिया गांव में रहने वाली महिला प्रियंका गोंड का कहना है, 2019 से अनुकंपा नियुक्ति के लिए अपने पति अंशुल गोंड को लेकर दर दर की ठोकर खा रही है, मगर उसकी कहीं कोई सुनवाई नहीं हो रही। प्रियंका गोंड ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मैं ज्योति मौर्य जैसी नहीं हूं जो बुरे समय में अपने पति को छोड़ दूं। मेरी शादी 2017 में हुई थी और शादी के एक साल बाद ही सड़क हादसे में पति पैरों से विकलांग हो गए थे। तभी से मैं उन्हें गोद में लेकर आती जाती हूँ। मेरी ऐसी परिस्थिति को देखकर अधिकारी का दिल नहीं पसीजता, जिसकी वजह से आज तक अनुकंपा नियुक्ति नहीं मिल पाई है। दिव्यांग पति अंशुल ने बताया कि मेरी मां कमलेश गोंड गौरिहार विकास खंड के ग्राम कितपुरा में शासकीय हाई स्कूल में अध्यापक के पद पर कार्यरत थी और उनकी 2015 में एक सड़क हादसे में अचानक मौत हो गई थी। उसी की अनुकंपा नियुक्ति के, के लिए वह लगातार कलेक्ट्रेट आ रही हैं और उसकी मांग कर रही हैं, जो अभी तक पूरी नहीं हो पा रही है। वहीं पूरे मामले को लेकर कलेक्टर का कहना है कि नियमानुसार कार्यवाही की जाएगी और जो शासन द्वारा नियम निर्धारित किए गए हैं उसी के अनुसार नियुक्ति की जाती है। बहुत बहुत धन्यवाद।
Sponsored by R S academy. Address top floor, Rama Govind palace, Sirmaur Chowk, Rewa.